Hello friends, welcome to your YouTube channel Fintech. Fintech channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर कुछ दिन पहले की बात की जाए तो मैं काफ़ी एग्रेसिवली दीपक नाइट्राइट को कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ। इन एस बी आई कार्ड्स को कवर करने की कोशिश किया, मुथूट फाइनेंस, इन्फोसिस। अगर मेरा तीन दिन पहले का अगर वीडियो आप देखेंगे तो उसमें भी जो फाइव स्टॉक्स टू बाई है उसमें भी मैंने दीपक नाइट्राइट को कवर करने की कोशिश की है। दीपक नाइट्राइट मैंने ये भी बोला था कि ये ब्रेकआउट के वर्ज पर है और इसमें ब्रेकआउट कभी भी हो सकता है, जैसा कि आज हमें देखने को मिला। आज दीपक नाइट्राइट में लगभग नौ परसेंट की तेज़ी हमें देखने को मिली है। देखिए, किसी भी शेयर में अगर आप लॉन्ग टर्म में बने रहेंगे तो ये सब जो तेज़ी है इनके कंपाउंडिंग के इंजो हर एक कंपाउंडिंग, हर एक तेज़ी का आप इंजॉय कर सकते हैं। लेकिन अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए सोचेंगे कि कोई शेयर आज लिया है कल के कल बढ़ जाए तो ऐसा नहीं होता है। अगर दीपक नाइट्राइट की तेज़ी की वजह को जाने तो मुझे ये एक न्यूज़ सबसे ज़्यादा समझ में आ रही है जिसकी वजह से लगता है कि दीपक नाइट्राइट में जो तेज़ी हुई है वो यही एक कारण हो सकता है। Power cut affects chemical manufacturer production in China. China में इस समय पर पावर का क्राइसिस चल रहा है जिसकी वजह से कई सारे केमिकल के जो कारखाने हैं वहाँ मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन ठप हो चुका है, कई कारखाने बंद हैं, जिसका सीधा असर ये आरती इंडस्ट्रीज़, दीपक नाइट्राइट जैसे शेयरों में देखने को मिला। हालांकि केमिकल के सारे शेयरों में वो असर देखने को नहीं मिला, लेकिन इन कुछ शेयरों में काफ़ी तेज़ी देखने को मिली है। जब भी कभी एंटी चाइना सेंटिमेंट आया है, चाइना के केमिकल प्रोडक्ट्स में एंटी डंपिंग ड्यूटी लगी है, चाइना के केमिकल प्रोडक्ट्स को बैन किया गया है, तो उसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा मुझे लगता है कि दीपक नाइट्राइट को ही देखने को मिला है। तो इस तरीके की न्यूज़ का भी फ़ायदा आज हमें फिर से एक बार दीपक नाइट्राइट में देखने को आया है। दीपक नाइट्राइट नाइट्राइट के बिज़नेस में बहुत ही अव्वल है। इसके अलावा वो फिनॉल के भी बिज़नेस में एशिया में नंबर वन है। आप देख सकते हैं, मैंने अपने पिछले वीडियो में दीपक नाइट्राइट का जो फंडामेंटल एनालिसिस किया है उसमें बताया है। लिंक आपको आई बटन के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, जहां मैंने दीपक नाइट्राइट के बिज़नेस को एक्सप्लेन किया है कि उनका बिज़नेस मॉडल क्या है। देखिए, आप इस तरीके के न्यूज़ से अगर परिचित रहेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो रैली कर रहा है कोई भी शेयर, तो उस रैली के पीछे का रीज़न क्या है। आपको बार-बार भागना नहीं होगा। देखिए, ये पॉसिबल नहीं होता, कल तो मार्केट बंद ही था, आज ही मार्केट खुला था। अगर इस तरीके की न्यूज़ कल आती है तो कल तो आप शेयर को ले नहीं सकते हैं। तो ज़्यादा अच्छा इसीलिए हमेशा बोला जाता है कि शेयर में आप लॉन्ग टर्म बने रहें। शेयर फंडामेंटली अच्छा होना चाहिए, टेक्निकली अच्छा होना चाहिए, कोई डेंट नहीं होना चाहिए। आप उसमें हमेशा बने रहेंगे, ऐसी छोटी-मोटी न्यूज़ आती रहेगी जिसकी वजह से रैली होती रहती है और आप उस रैली को एंजॉय कर सकते हैं। कल की ही न्यूज़ की अगर बात की जाए तो मोदी जी ने हर घर जल जीवन योजना का आ, के लिए उन्होंने मीटिंग की हुई थी, उनकी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुई थी, जिसमें उनका एक जो मिशन चल रहा है जल जीवन वाला मिशन, उसमें अगर देखा जाए तो किसको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होना है तो यहाँ पे दो शेयर काफ़ी ज़्यादा मुझे फ़ायदे में लगते हैं, जो कि प्रिंस पाइप्स है और एस्ट्रल है। यही रीज़न है कि आज एस्ट्रल में भी हमें लगभग आठ परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है।
आइए अब अगर आज के ट्रेडिंग सेशन की बात की जाए तो यहाँ लगभग इसका जो क्लोजिंग प्राइस है पच्चीस सौ इक्यानवे, लगभग पौने नौ परसेंट की तेज़ी बता रहा है, जबकि दीपक नाइट्राइट ने आज का हाई जो लगाया था वो 2620 था। ये ऑल टाइम हाई है दीपक नाइट्राइट शेयर का। आप इसके पाँच साल के चार्ट का पैटर्न देख सकते हैं, बहुत ही कमाल का चार्ट पैटर्न है। और ये जो तेज़ी अभी देखने को मिली है ये 2020 से है, जैसा कि मैंने इस वीडियो में पहले ही बोला है, जो एंटी चाइना सेंटिमेंट की वजह से काफ़ी सारे इनके सेल्स में बेनिफिट आए हैं, क्योंकि चाइनीज़ केमिकल प्रोडक्ट्स को काफ़ी ज़्यादा उसमें बैन किया गया है, एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई गई है। ये जो इनके रेवेन्यू में आप देखेंगे जो जंप देखने को मिलेगा, प्रॉफिट में देखने को मिलेगा, आगे आने वाले टाइम में ये और ज़्यादा इसमें उछाल देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से इसकी शेयर प्राइस काफ़ी ज़्यादा रैली करेंगे। दोस्तों अगर आज की इस कैंडल को आप देखेंगे तो बहुत ही गजब की बाइंग हुई है, आप देख सकते हैं ये बहुत ही बड़ी कैंडल बनी है। मैंने इस शेयर में कई बार आपको बताने की कोशिश की है कि ये एक बॉक्स में पहले रैली करता है, एक छोटा सा उसके बाद कंसोलिडेशन आता है, फिर एक छोटा सा कंसोलिडेशन आता है और फिर उसके बाद ब्रेकआउट आता है। इसीलिए मैंने कई बार इसमें इसको 2320, 2350 के सपोर्ट पे बार बार मैंने बोला है कि इसमें बाइंग करने की पॉसिबिलिटी है। मैंने खुद इसमें कई बार इसमें इस रेंज में दो तीन बार मैंने इसमें बाइंग की है। कई वीडियो में मैंने पिछली बार कहा भी था कि ये ब्रेकआउट करने के वर्ज पे है और आज इसने अपना ब्रेकआउट दे ही दिया और कोई मौका नहीं दिया कि इसमें अब वापस एंट्री की जाए, क्योंकि अब ये कहाँ तक जाएगा, कहाँ तक ये ब्रेकआउट करेगा, हो सकता है आने वाले टाइम में ये 2700 अभी शॉर्ट टर्म में शायद दो तीन ट्रेडिंग सेशन में ही पहुँच जाए। दोस्तों अगर आप इसमें वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं तो एक दो दिन की बात नहीं है, आप इसमें थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए बने। कम से कम किसी भी शेयर में अगर लॉन्ग टर्म में एक अच्छा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उसको तीन से पाँच साल, कम से कम मैं तो कहूँगा पाँच साल का होरिजन रखें, उसमें इन्वेस्टमेंट करके रखें और लॉन्ग टर्म कंपाउंडिंग को इंजॉय करें। आरएसआई की बात की जाए तो वो 72 हो चुका है और ये धीरे धीरे मूव कर रहा है ओवर बाइंग की जोन में। तो I hope दोस्तों ये जो न्यूज़ मैंने आपके साथ शेयर करने की कोशिश की है आपको समझ में आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।